नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से HRI NEWS पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों। एक एक करके सभी बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएँगे, लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वीडियो को पहली बड़ी खबर बताते चलें, चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगा ठाकरे गुट। संजय राउत बोले 2000 करोड़ का हुआ सौदा। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, चुनाव आयोग ने शिवसेना का नाम और निशान मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के गुट के नाम कर दिया है और वहीं इसके बाद से ही महाराष्ट्र में ठाकरे और शिंदे गुट के नेताओं के बीच बयानबाजी जारी है। ठाकरे गुट लगातार चुनाव आयोग के इस फैसले का विरोध कर रहा है। बताते चलें, राज्यसभा के सांसद संजय राउत ने यहां पर जबरदस्त तरीके से भाजपा और चुनाव आयोग को निशाने पर लिया है। संजय राउत ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि उन्हें यकीन है कि चुनाव चिन्ह और नाम हासिल करने के लिए अब तक 2000 करोड़ के सौदे और लेन देन हो चुके हैं। ठाकरे गुट का कहना है कि वह इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इंसाफ की गुहार लगाएंगे। और वहीं पूरे मामले पर उद्धव ठाकरे की तरफ से बयान आया है। उन्होंने कहा है कि हमारा चुनाव निशान पीएम मोदी और उनके गुलाम चुनाव आयोग ने छीना है। ये यहाँ पर ठाकरे गुट ने हुंकार भरी है और ज़बरदस्त तरीके से चुनाव आयोग और केंद्र की मोदी सरकार और भाजपा को निशाने पर लिया है। इस बीच एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। सौ सीटों पर ही सिमट जाएगी बीजेपी, तमाम मोर्चों पर घिरी मोदी सरकार के लिए नीतीश कुमार ने बजाई है खतरे की घंटी, दे दिया है बड़ा बयान। और वहीं अब कांग्रेस पार्टी की भी प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है। साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर के देश में अभी से ही सरगर्मियां तेज हो गई हैं। केंद्र की मोदी सरकार की अलग-अलग मोर्चों पर नाकामियों और कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा ने विपक्ष और उसकी एकता को काफ़ी बल दे दिया है। भारत जोड़ो यात्रा ने जो असर छोड़ा है उससे कांग्रेस के अलावा दूसरे विपक्षी दलों के नेता बेहद ही उत्साहित हैं। इन सब के बीच में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा बयान दिया है। सीएम नीतीश ने कहा है कि अब कांग्रेस को आगे का फैसला करना चाहिए और विपक्षी एकजुटता में देरी नहीं करनी चाहिए बिल्कुल भी। सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि हम तो इंतजार कर रहे हैं, मैंने तो दिल्ली जाकर के राहुल गांधी और सोनिया गांधी से मुलाकात भी की थी। बताते चलें, अब सीएम नीतीश कुमार ने कांग्रेस नेतृत्व से अपील की है कि सब एकजुट हुए तो बीजेपी 100 सीट के नीचे ही निपट जाएगी। बिहार में विपक्षी दल एकजुट होकर के काम कर रहे हैं और वहीं अब पूरे मामले पर कांग्रेस पार्टी की भी प्रतिक्रिया सामने निकल के आई है। सीएम नीतीश के न्योते का कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने किया है स्वागत, बोले विपक्षी एकता के मुद्दे पर रायपुर अधिवेशन में होगी वार्ता।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विपक्षी एकता के सवाल पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने कहा कि कांग्रेस के बिना कोई भी गठबंधन सफल नहीं हो पाएगा और विपक्ष में कोई भी गठबंधन कांग्रेस के बिना किसी भी कीमत पर सफल नहीं हो सकता, वह विफल हो जाएगा। कांग्रेस ही यहाँ पर एकमात्र ऐसी पार्टी है जो देश भर में चुनाव लड़ती है और भाजपा का मुकाबला कर सकती है, ये कहना है जयराम रमेश का। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। हरियाणा में भाजपा सरकार के खिलाफ जबरदस्त प्रदर्शन, कर्मचारियों ने कहा अगर मांगे नहीं मानी गई तो सरकार ही बदल दी जाएगी। खबर बताते चलें, पुरानी पेंशन बहाली के लिए कर्मचारियों ने सीएम आवास के पास दिया है धरना, पुलिस ने की है पानी की बौछारें। जी हाँ दोस्तों, अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। हरियाणा में ओल्ड पेंशन बहाली की मांग को लेकर के पेंशन बहाली संघर्ष समिति ने आंदोलन को तेज धार दे दी है। पेंशन बहाली संघर्ष समिति अब सरकार के खिलाफ आर पार की लड़ाई के मूड में है। 19 फरवरी को सरकारी कर्मचारियों ने पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की मांग को लेकर के पंचकुला में हरियाणा के मुख्यमंत्री के आवास के पास में धरना दिया। बताते चलें, इस दौरान प्रदर्शन कर रहे हरियाणा सरकार के कर्मचारियों के खिलाफ में वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया पुलिस की तरफ से। और प्रदर्शन के दौरान लगभग यहां पर सत्तर हजार कर्मचारी विरोध प्रदर्शन में एकत्र हुए और जबरदस्त तरीके से सरकार के खिलाफ यहां पर हल्ला बोला और यहां पर दो टूक ऐलान कर दिया गया है कि अगर पुरानी पेंशन बहाल नहीं की जाती है तो राज्य के अंदर सरकार बदल दी जाएगी। दरअसल दोस्तों, विपक्षी राज्यों में यहाँ पर जहाँ पर कांग्रेस या कोई अन्य पार्टी की सरकार है, वहां पर कई जगहों पर पुरानी पेंशन बहाल कर दी गई है, जिसके कारण अब भाजपा शासित राज्यों के अंदर भी पुरानी पेंशन बहाली की मांग तेज हो चली है, जिसके कारण अब भाजपा की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। एक और अपडेट आ रही है, बताते चलें। बीजेपी के सांसद सनी देओल की सदस्यता रद्द करें, बंद करें वेतन और भत्ता। बीजेपी सांसद के खिलाफ लोकसभा स्पीकर को पत्र। क्या कुछ है पूरा मामला, खबर की तरफ बढ़ते हैं। फिल्म अभिनेता सनी देओल ने जब साल 2019 में अपने राजनीतिक सफर का आगाज किया, तब लोगों की बड़ी तादाद ऐसी थी जिसे सनी देओल में रियल हीरो नजर आया। सनी देओल ने साल 2019 के आम चुनाव में पंजाब के गुरदासपुर लोकसभा सीट से किस्मत आजमाई और जनता ने भी उन्हें निराश नहीं किया। गुरदासपुर की जनता ने चौरासी हजार वोट से अधिक के अंतर से भारी विजय का आशीर्वाद देकर के सनी देओल को लोकसभा में भेजा। लोगों को उम्मीद थी कि विनोद खन्ना की तरह सनी देओल भी क्षेत्र के विकास के लिए कुछ अलग करेंगे। सनी देओल ने चुनाव प्रचार के दौरान लोकसभा क्षेत्र की जनता से बड़े-बड़े वादे भी किए, लेकिन वादे पूरे करना तो दूर, वे जीत के बाद पलट करके गुरदासपुर नहीं गए। इसको लेकर के जनता में आक्रोश बढ़ रहा है। सनी देओल के क्षेत्र से लगातार गायब रहने और लोकसभा से भी नदारद रहने को अब विरोधी यहां पर मुद्दा बनाने लगे हैं।
बताते चले, गुरदासपुर के मोहल्ला संत नगर निवासी अमरजोत सिंह ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर के सनी देओल की सदस्यता रद्द करने की मांग की है। उन्होंने अपने पत्र में लिखा है कि सनी देओल करीब चार साल से अपने लोकसभा क्षेत्र से अनुपस्थित हैं। गुरदासपुर की जनता ने उन्हें बड़ी उम्मीदों के साथ चुना था। उन्होंने तमाम बड़े वादे किए थे, लेकिन वादों को पूरा करना तो दूर की बात है, वह चुनाव जीतने के बाद एक बार भी नजर नहीं आए हैं अपने लोकसभा क्षेत्र में। तो ये तो दोस्तों हाल है, भाजपा के सांसदों का चुनाव जीत जाते हैं और दोबारा अपने लोकसभा क्षेत्र में ही नजर नहीं आते हैं। इस बीच एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती का केंद्र सरकार पर हमला, कहा ये बनाना चाहते हैं बीजेपी राष्ट्र, मुसलमानों से भी बदतर कर देंगे हालात। पीडीपी की प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि मैं जम्मू के लोगों से कहना चाहूंगी कि अगर उन्हें लगता है कि बीजेपी मुसलमानों के पीछे पड़ी है तो आप इस ख्वाब से बाहर निकल जाइए। ये कोई राष्ट्र नहीं बनाना चाहते, ये बस बीजेपी राष्ट्र बनाना चाहते हैं जहां पर सिर्फ एक पार्टी हो और उसकी ही विचारधारा हो। जो इनके साथ रहेगा वो ठीक है, लेकिन जो इनके साथ नहीं रहेगा उसकी हालत ये मुसलमानों से भी बदतर कर देंगे। जिन्हें लगता है कि ये उनकी जमात है, ये उनकी नहीं संघ गोडसे की जमात है। ये वो जमात है जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कोई भी योगदान नहीं दिया। ये यहाँ पर काफ़ी तीखा प्रहार किया है जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने केंद्र की मोदी सरकार पर। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यूपी में जातिगत जनगणना की मांग को लेकर के समाजवादी पार्टी 24 फरवरी से शुरू करेगी अभियान, विधानसभा में भी जोर शोर से उठाएगी ये मुद्दा। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में जातिगत जनगणना की मांग को लेकर के 24 फरवरी को राज्यव्यापी ब्लॉक स्तरीय अभियान शुरू करेगी। बताते चलें, पहला चरण 5 मार्च को समाप्त होगा। अभियान 20 फरवरी यानी कि आज से शुरू होने वाले यूपी विधानमंडल के बजट सत्र के साथ मेल खाता है। पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ऐलान किया है कि पार्टी इस मुद्दे को विधानसभा में भी जोर शोर से उठाएगी। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।